नमस्कार साथियों, आज की वीडियो में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे भारतीय संविधान की प्रमुख समितियों के बारे में। तो प्रमुख समितियों से एग्जाम्स में क्वेश्चंस आते रहते हैं, तो आज का वीडियो आप पूरा कंप्लीटली ध्यान से देखिए। तो सबसे पहले बात करते हैं इन समितियों का निर्माण क्यों हुआ। तो आपको पता होगा कि भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। तो इस संविधान सभा में संविधान के निर्माण के लिए बहुत सारे कार्यों को संपादित करने के लिए, पूर्ण करने के लिए कई समितियों का इसमें गठन किया गया था और इसमें आठ बड़ी समितियां थीं और कुछ अन्य छोटी-छोटी समितियां भी थीं। लेकिन आज की वीडियो में हम लोग केवल आठ बड़ी समितियों के बारे में बात करेंगे, साथ ही साथ इसमें जो प्रारूप समिति है उसके बारे में भी डिटेल से बात करेंगे, राइट। तो एग्जाम में बड़ी समितियों के अध्यक्ष पूछे जाते हैं, तो वो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहली जो महत्वपूर्ण समिति थी वो थी संघीय संविधान समिति, ठीक है। और संघीय संविधान समिति के जो अध्यक्ष थे वो थे जवाहरलाल नेहरू। आप ध्यान रखेंगे, इन सभी क्वेश्चंस को आप कंप्लीट करके रखेंगे, एग्जाम में क्वेश्चन आते रहते हैं। दूसरा यहाँ पर है प्रांतीय संविधान समिति, सरदार वल्लभ भाई पटेल। इनका मतलब क्या है? संघीय संविधान का मतलब आप समझ सकते हैं कि जो केंद्र का संविधान है जिसमें कि राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, संसद, इससे रिलेटेड जो संविधान में जो नियम लाए गए उनसे रिलेटेड जो समिति थी उसके अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। और जो राज्यों से रिलेटेड संविधान में प्रावधान किए गए हैं जैसे कि मुख्यमंत्री या राज्यों की विधानसभा या फिर राज्यपाल, इससे रिलेटेड जो प्रांतीय संविधान समिति थी इसके जो अध्यक्ष थे वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, राइट। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। आगे बात करते हैं प्रारूप समिति, जिसे ड्राफ्ट कमेटी बोलते हैं। इसके अध्यक्ष थे doctor Bhimrao Ambedkar. Most important है ये, एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो आंसर हो जाएगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। देखिए मैं आपको बता दूं कि प्रारूप समिति ने ही संविधान का एक खाका तैयार किया थी, ठीक है, यानी कि संविधान का जो रूपरेखा है वो प्रारूप समिति ने ही इसको कंप्लीट किया था। तो इसके बारे में हम अभी आगे और भी डिस्कस करेंगे, राइट। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट, मूल अधिकार और अल्पसंख्यक समिति। तो इसके अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। इसमें कि मूल अधिकार जो हमारे संविधान में भाग तीन में शामिल किए गए हैं, तो उन फंडामेंटल राइट्स और अल्पसंख्यकों से रिलेटेड जो संविधान में प्रावधान किए गए हैं उससे रिलेटेड एक समिति का गठन किया गया था और उसके अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, राइट। तो इस पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि मूल अधिकार की एक उप समिति भी थी। देखिए क्वेश्चन यहाँ पर बहुत ही कंफ्यूजिंग है, अगर आपसे, क्योंकि एग्जाम में आया हुआ है, दोनों तरह के क्वेश्चन आए हुए हैं, अगर आपसे केवल मूल अधिकार की समिति पूछी जाती है तो वल्लभ भाई पटेल आंसर हो जाएगा, लेकिन मूल अधिकार की अगर उप समिति से रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो जे बी कृपलानी आंसर होगा, क्योंकि कई बुक्स में मैंने देखा है कि ये अच्छी तरह से वहाँ पे एक्सप्लेन नहीं किया गया है या वहाँ पे चीज़ें सही तरह से दर, दर्शाई नहीं गई हैं। तो आप ध्यान रखेंगे कि मूल अधिकारों की जो समिति है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल की है और उप समिति की बात करें तो जे बी कृपलानी होंगे। और अल्पसंख्यकों की भी एक उप समिति थी जिसके अध्यक्ष थे एच सी मुखर्जी, राइट। चलिए बात करते हैं संचालन समिति, तो इसके अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की संविधान सभा का किस तरह से संचालन हुआ है तो उसके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। साथ ही साथ प्रक्रिया और नियम समिति, इसके अध्यक्ष भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, राइट। और सदन समिति, इसके अध्यक्ष थे पट्टाभी सीतारमैया, राइट। तो ये कुछ प्रमुख समितियाँ थीं जिनके अध्यक्षों के जो नाम हैं वो आपको ध्यान रखेंगे, ठीक है। और आगे बात करते हैं प्रारूप समिति की। मैंने आपको बताया था कि प्रारूप समिति पर अलग से डिस्कशन करेंगे, तो इसमें जो सदस्य थे वो भी आपको ध्यान रखने हैं क्योंकि एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं प्रारूप समिति के बारे में, इसके अध्यक्ष कौन थे? तो प्रारूप समिति जो थी इसके अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जिनको कि एक तरह से भारतीय संविधान के जनक के रूप में जाना जा सकता है, राइट। और ये जो प्रारूप समिति थी वो पूरे संविधान सभा में जितनी भी समितियाँ थीं उनमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रारूप समिति थी। अगर क्वेश्चन आता है कि इन सभी समितियों में कौन सी समिति सबसे महत्वपूर्ण थी तो प्रारूप समिति इसका आंसर हो जाएगा। और ये जो प्रारूप समिति है इसका जो निर्माण किया गया था, इसका निर्माण 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है, 29 अगस्त 1947 को प्रारूप समिति का गठन किया गया था। और ये वही समिति है थी जिसे एक तरह से नए संविधान का प्रारूप करने की इसे जिम्मेदारी दी गई थी। और इसमें कुल कितने सदस्य थे? सात सदस्य थे। तो उनके जो नाम है वो आप ध्यान रखेंगे। तो पहला नाम हो जाएगा आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, दूसरा नाम है यहाँ पर एन गोपाल स्वामी अयंगर, राइट। तीसरा यहाँ पर नाम आता है अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर, राइट। चौथा यहाँ पर नाम आता है डॉक्टर के एम मुंशी, ठीक है। और यहाँ पर नेक्स्ट नाम है सैयद मोहम्मद सादुल्ला है। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर नाम है एन माधव राव। तो देखिए N Madhav Rao B L Mitra की जगह पर आए थे, क्योंकि बी एल मित्र ने स्वास्थ्य कारणों से रिलेटेड त्यागपत्र दे दिया था, उनका स्वास्थ्य सही नहीं था, तो बी एल मित्र की जगह पे एन माधव राव आए थे। और अंतिम जो नाम है वो है टी टी कृष्णामाचारी, और T T Krishnamachari D P Khaitan की जगह पे आए थे। और डीपी खेतान की जगह क्यों आए थे? क्योंकि 1948 में डीपी खेतान की मृत्यु हो गई थी, तो उनकी मृत्यु के बाद टी टी कृष्णामाचारी ने उनकी जगह ली थी। तो प्रारूप समिति से रिलेटेड आपको इन नामों को ध्यान रखना होगा, क्योंकि प्रारूप समिति के सभी सदस्यों के बारे में आपको जानना जरूरी है, एग्जाम में आता है, ठीक है। तो जो भी समितियाँ हैं उनकी प्रस्तावों पर विचार किया गया और विचार करने के बाद प्रारूप समिति ने भारत के संविधान का एक पहला प्रारूप तैयार किया था, जिसे कि फरवरी 1948 में प्रकाशित भी किया गया था। और जो भारत के लोग हैं उनको, भारत के लोगों को इस प्रारूप पर चर्चा करने के लिए और साथ ही साथ संशोधनों पर प्रस्ताव करने के लिए आठ माह का समय भी दिया गया था। लेकिन अंततः सभी लोगों की शिकायतें, आलोचना, सुधार, सुझाव और सुधार इनको देखते हुए अंततः अक्टूबर 1948 में इसको फाइनली प्रारूप समिति के द्वारा ड्राफ्ट किया गया इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन। और जो प्रारूप करने में छः माह से भी इसमें उन्होंने कम समय लिया था। और कुल मिलाकर अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रारूप समिति के द्वारा कितनी बैठकें हुई थी, तो 141 यानी कि 141 बैठकें इन्होंने की थी। लेकिन ध्यान रखेंगे छः माह से कम समय में ही इन्होंने प्रारूप समिति ने अपना काम पूरा कर लिया था। तो ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो आज की वीडियो में हम लोगों ने समितियों के बारे में चर्चा की है। सबसे पहले बात की थी कुछ प्रमुख समितियों की, और उन्हीं प्रमुख समितियों में से प्रारूप समिति के बारे में हम लोगों ने अलग से बात की। तो ये सभी आप कंप्लीट कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।